नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी, और आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को भी रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश दोस्तों कितने बेरोजगार युवा युवती इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है, आपको भी इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन आपकी सबसे बड़ी समस्या है कि मौसम बरसात का है और बरसात में हम सावन के मौसम में आ चुके हैं। फिर ऐसी परिस्थितियों में सावन के इस माह में हमारी मुर्गियों के माध्यम से मिलने वाले अंडे बेचे नहीं जा रहे हैं। पूरे भारतवर्ष में यह समस्या आती है दोस्तों कि सावन माह में अंडे बेचे नहीं जाते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक ऐसी तरकीब बताऊंगा कि जिस माध्यम से इस सावन के मौसम में जो अंडा आपका बेचा नहीं जा रहा है दोस्तों, जो अंडा सिर्फ आप दस रुपए में बेचते हैं वही अंडा दोस्तों दस की जगह पर आप पचास रुपए में बेच सकते हो। हाँ दोस्तों, एक अद्भुत संकल्पना लेकर आया हूं और आपकी समस्या का भी आपको सॉल्यूशन मिलेगा। इसलिए दोस्तों डरिए मत कि सावन माह में अंडे नहीं बेचे जाते हैं, ना बेचे जाने दीजिए। आपको दस की जगह पर पचास की कमाई करने का एक तरकीब और एक ऐसा पेतरा बताऊंगा कि जिस माध्यम से बहुत आसानी से दोस्तों सावन माह में जो आपके अंडे न बेचने की समस्या है उसका सॉल्यूशन आप कर पाओगे। तो सावन माह में किस तरह से एक अंडा पचास में बेचा जा सकता है, जानने के लिए दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए, किसान और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं, दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। क्या आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो? अगर हाँ तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सावन माह में जो अंडा बेचा नहीं जाता है वही अंडा मैं 10 की जगह पर 50 में बेचकर दिखाऊंगा। और इसीलिए दोस्तों सरकार ने भी इसका संज्ञान लिया है और सरकार भी इस जो जानकारी है इसको वहां पर हर जिले तहसील में पहुंचाने वाली है। दोस्तों, जिस बात का संज्ञान सरकार ने लिया है दोस्तों, आप भी इस जानकारी की तरफ नजर दौड़ाइए, ठीक लगे तो इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, लेकिन सही तरीके से मैनेजमेंट करके आप बरसात के मौसम में सावन के इस माह में अपना अंडा जो फार्म का है उसे 50 रुपए में भी बेच सकते हो। लेकिन इसके लिए क्या करना है, कैसे करना है, अभी आपको पूरी जानकारी विस्तार से दिए देता हूं, इसलिए जल्दबाजी मत कीजिए, वीडियो को स्किप भी मत कीजिए और यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो देखिए दोस्तों, अभी सावन माह में क्या होता है कि जो अंडे बेचने का प्रतिशत है दोस्तों बहुत कम हो जाता है, क्योंकि दोस्तों सावन माह में ऐसे तो हमारे यहाँ पर अंडे खाए नहीं जाते हैं। मार्केट के हिसाब से बात करें तो दोस्तों ये दिक्कत जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी, गुजरात, महाराष्ट्र से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक सभी तरफ वहाँ पर जो है दोस्तों सम समान है। फिर ऐसी परिस्थितियों में तरकीब क्या है कि जिस माध्यम से अंडा तो बेचा ही जाएगा और वह भी 10 की जगह पर 50 रुपए में। तो देखिए आपको क्या करना है दोस्तों, इन अंडों को इकट्ठा करना है और जल्दी से जल्दी दोस्तों एक हैचरी मशीन मंगवा लेनी है। अब ये हैचरी मशीन मंगवा लेने के बाद दोस्तों क्या करना है बताऊंगा। उससे पहले आपको क्वालिटी के हैचरी मशीन चाहिए, आपको हैचरी मशीन का कोई नॉलेज नहीं, चलाना नहीं आता है चूजे निकालने वाली इस मशीन को, तो दोस्तों पूरी जानकारी मुफ्त में मैं दूंगा। मशीन पहुंचने के बाद अंडे चुनना, अंडे रखना, अंडे को उसके बाद चूजे निकलने के बाद उनका टीकाकरण, ब्रूडिंग, फीडिंग, ये पूरी जानकारी दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा और वह भी दोस्तों 0 रुपये में। इसलिए आपको क्वालिटी का इंक्यूबेटर लेना है, अधिक जानकारी पानी और मेरे साथ रह के बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाना है तो अभी संपर्क कीजिए 8421826262 पर। इंक्यूबेटर कितने में है, कैसा है दोस्तों, पूरा जांच परीक्षण कर लीजिए, पसंद आया तो लीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, किसी पर कोई भी जोर जबरदस्ती नहीं है। तो देखिए दोस्तों, ये बात हो गई इंक्यूबेटर की, जिन्होंने इंक्यूबेटर चाहिए वो संपर्क कर सकते हैं 8421826262 पर। तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि हमने अभी क्या किया कि समझो 100 अंडे जो हमारे बेचे नहीं जा रहे थे सावन माह में, उन सौ अंडों को हमने क्या किया कि इंक्यूबेटर में डाल दिया। सपोज कीजिए कि इसमें से 80 चूजे निकलते, क्योंकि हमारा जो इंक्यूबेटर है वो कम से कम 80 प्रतिशत का तो रिजल्ट दे ही देता है। अभी निकलने वाले 80 चूज़ों की बात करें तो 80 चूज़ों को आप जो मार्केट में रेट पकड़ ले तो एक चूजे का रेट पचास रुपये है दोस्तों, यानी चार हजार रुपये को आपको इन 80 चूज़ों को बेचने के बाद मिलेंगे। यानी कि जो आप वहाँ पर सौ अंडे बेचकर हजार रुपये कमा सकते थे, वो भी दूसरे मौसम में, सावन में तो बेचा ही नहीं जा रहा है। तो ऐसे में दोस्तों आपको हर चूजा पचास रुपए में बेचकर मुझे बताइए, जो अंडा दस में नहीं जा रहा था उसी अंडे से हमने चूजा निकाला और उसको बेच दिया, तो दोस्तों हमें जो इनकम मिली कितनी, पचास। फिर मुझे बताइए अंडा दस में बेचा तो क्या मतलब है और पचास में चूजा बेचा तो भी क्या मतलब है। दस का अंडा पचास में हुआ, ये तो बात सच है ना। अभी आपको आई होगी दोस्तों यहाँ पर सौ प्रतिशत समझ में। इसलिए दोस्तों कि जैसा मौसम है उस हिसाब से बदलना पड़ता है। नहीं बिकते हैं ना सावन में अंडे, कोई दिक्कत नहीं है। आपको यह बात पता होनी चाहिए कि सावन में निकलने वाले चूजे जो है दोस्तों, वह चूजे हमारे यहाँ पर जब बेचने के लिए आते हैं दोस्तों, तो वहां पर उसको रेट भी बहुत मिलता है। और यहां से छह माह बाद जब मुर्गी और मुर्गा चिकन के लिए जाएगा तो तब फरवरी मार्च माह में दोस्तों, होली के दूसरे दिन दोस्तों बहुत ज्यादा डिमांड रहती है। इसीलिए दोस्तों दिक्कत में कभी आना नहीं है, दिक्कत आती है तो आपका भाई आपके लिए खड़ा है। इसलिए यहां से आगे सावन में अंडा नहीं बेचा जाता है तना छोड़ दीजिए, मशीन लीजिए चूजे निकालने वाली, किसके पास से लेनी है संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ, यानी मुझसे। मैं मशीन की पूरी जानकारी दूंगा, वीडियो भेजूंगा, उसके बाद पसंद आया तो ठीक है ले लीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, किसी पर जोर जबरदस्ती नहीं है। लेकिन दूसरी कंपनियां कहती है कि मशीन पहुंचने के बाद उनका काम समाप्त हुआ। मैं कहता हूं कि मशीन पहुंचने के बाद मुफ्त में मेरा काम वहां पर हो गया दोस्तों, सौ प्रतिशत शुरू। इसलिए दोस्तों यदि आपको सावन में अंडे बेचने में तकलीफ आती है तो जल्दी से जल्दी एक चूजे निकालने वाली सौ अंडों की मशीन मंगवा कर आप वहां पर अंडों को मशीन में डालिए और चूजे निकालने का काम कीजिए, जिससे आपके फार्म का मुनाफा दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस से बढ़ेगा। और जो एक आपका सपना है कि देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय से लाखों का मुनाफा कमाना है दोस्तों, वह सपना भी आपका हो जाएगा सौ प्रतिशत पूरा। दोस्तों ये तरकीब कैसी लगी कृपया कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, क्योंकि सरकार ने जिस तरकीब का संज्ञान लिया है दोस्तों, माना जाता है कि वो बेहतर संकल्पना होती है। मैं क्रेडिट तो नहीं लेना चाहता हूं, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको वायदा किया है कि मैं आपके फायदे के लिए अंत समय तक काम करता रहूंगा। इसलिए दोस्तों यहां पर एक बात की जानकारी रखेगी, जो अपने लिए अच्छा है, जो कुछ सच्चा है वो अपना लीजिए, बाकी छोड़ दीजिए। और कृपया गुजारिश करता हूं, आपसे विनती करता हूं कि सावन के माह में बर्बाद होने वाले अंडे ना बेचे वाले जाने वाले अंडों को फेंक कर मत दीजिए।
सौ अंडों वाला इंक्यूबेटर मंगाइए, चूजे निकालिए, बड़ा कीजिए अपना फार्म ताकि मुड़कर देखने की आवश्यकता नहीं होगी। ऐसी ही छोटी छोटी जानकारियां मैं मेरे ऑनलाइन सेशन में देता हूं, जिस कारणवश भारतवर्ष के कितने युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग, वयस्क आबादी के सदस्य लाखों का मुनाफा मेरे साथ जुड़कर पा रहे हैं। क्या आपको मेरे साथ जुड़कर लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? अगर हाँ तो संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर और कर लीजिए दोस्तों आज ही रजिस्ट्रेशन। एक बार मेरा और आपका जुड़ाव हुआ तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से नहीं कर पाएगी यहां पर वंचित। तो दोस्तों आज का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। कुछ सवाल हो गए तो भेज दीजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं, दोस्तों मैं आप सभी को अपना और घर का सदस्य मान चुका हूं। क्या आप भी मुझे अपना सदस्य मानते हैं, घर का सदस्य मानते हैं? तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन किसान पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।